नमस्ते दोस्तों, मैं हूं कैलाश और मैं आज आपके लिए वीडियो लेके आया हूं sukanya samriddhi yojana के बारे में। इस वीडियो में अपन देखेंगे कि आपको लेने के लिए एलिजिबिलिटी क्या होनी चाहिए, आपको इसमें क्या क्या बेनिफिट देखने को मिलेंगे और जो है आप इस अकाउंट को कहाँ कहाँ पे ओपन करवा सकते हैं और इसको जो है टैक्स बेनिफिट क्या क्या मिलेंगे इस योजना के द्वारा। तो दोस्तों चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को पहले सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि जब भी हम वीडियो अपलोड करें तो आप कोई इंपॉर्टेंट वीडियो मिस ना करें। चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करते हैं। समृद्धि सुकन्या जो योजना है वो पहली बार जो है हरियाणा के पानीपत जो है डिस्ट्रिक्ट वहाँ पे ये लागू हुआ 22 जनवरी 2015 को। इसमें आप जो है 250 रुपये से लेके 1.5 लाख तक जो है आप एक साल का पैसा जमा करवा सकते हैं। मिनिमम जो है आप इसमें 250 रुपये भी जमा करवा सकते हैं। मैक्सिमम अगर आप जमा करवाना चाहे तो आप जो है 1.5 लाख रुपए है वो जमा करवा सकते हैं। जो योजना है बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ के अभियान के अंतर्गत जो है आती है। Ministry of women and ministry of child जो है वेलफेयर इसको जो है संचालित करती है। इसमें क्या होता है कि आपको जो है 15 साल तक आपका जो पैसा जो है जमा करवाना है। उसके बाद में 21 साल में ये योजना जो है मैच्योरिटी होती है, मतलब परिपक्व होती है। 21 साल के बाद में आप पूरा पैसा जो है इंटरेस्ट के समेत ब्याज समेत आप निकाल सकते हैं। अगर आपको बीच में इस पैसा निकालना है, आपकी बेटी की शादी है या उसका बेटी की अगर हायर एजुकेशन के लिए आपको पैसा निकालना है तो आप जो है 18 साल पे जो है पैसा निकाल सकते हैं। अगर आपको हायर एजुकेशन के लिए पैसा निकालना है तो आपको सिर्फ एडमिशन प्रूफ दिखाना पड़ेगा। इस समृद्धि सुकन्या योजना के जो एम थे उसके बारे में अपन बात करेंगे। जब ये स्कीम जो है लॉन्च की गई, इसके एम थे कि जो है लड़की और लड़की में जो भेदभाव होता है उसको कम करने के लिए, क्योंकि के लिए लड़का लड़की में जो भेदभाव हो उसके लिए एक तो इसका एम था उसको कम करना, लड़कियों का जो है एजुकेशन का लेवल बढ़ाना है और जो है लड़कियां जब कि इस लड़कियों की शादी होती है तब उनमें जो है पैसों की बहुत सारी परेशानी आती है और एजुकेशन जब लड़कियों का हायर लेवल पर जाता है तभी पैसों की बहुत सारी परेशानी आती है, तब जो है इस परेशानियाँ वो आती थी। तो इस योजना के ये सारे जो है एम थे, इनको जो है सॉल्व करना था। इसको आप ऑब्जेक्टिव भी बोल सकते हैं। ये सारे ऑब्जेक्टिव को जो है फुलफिल करना था गवर्नमेंट को। इस योजना में अगर आप जो है अकाउंट खुलवाना चाहते हैं तो आपकी जो है एलिजिबिलिटी क्या क्या होनी चाहिए, आपका कौन से लोग जो है अकाउंट खुलवा सकते हैं इस स्कीम में।
पहला तो आपका जो है 2 लड़कियों तक आप जो है अकाउंट आसानी से खुलवा सकते हैं, तीसरे बच्चे पे भी आप खुलवा सकते हैं। लेकिन अगर आपका जो है दूसरा बच्चे जो है ट्विन का प्रॉब्लम है या ट्विन हुआ है तो आप जो है तीसरे बच्चे पे भी खाता खुलवा सकते हैं, लेकिन उसके लिए आपको एक मेडिकल सर्टिफिकेट की ज़रूरत पड़ेगी डॉक्टर से, क्योंकि आपका अगर लड़की ट्विन हुआ है तो ही आप तीसरी लड़की पे ये जो है फ़ायदा उठा सकते हैं, वरना जो है 2 लड़कियों में ये जो है स्कीम आसानी से आप इस स्कीम का फ़ायदा उठा सकते हैं। दूसरा आता है आप जो है इंडियन होने चाहिए और रेजिडेंट भी इंडिया के होने चाहिए। लड़की की जो उम्र है 10 साल के कम होनी चाहिए। 1 से लेके 10 साल के अंदर अंदर आप कभी भी जो है ये अकाउंट जो है स्टार्ट करवा सकते हैं। और जो है ये जो अकाउंट जो है एक लड़की का एक ही जगह जो है ये अकाउंट खुल सकता है, आप जो है किसी भी बैंक में खुलवा सकते हैं। पहले जो है ये पोस्ट ऑफिस में खुलता था, लेकिन अब जो है हर बैंक में ये सुविधा उपलब्ध है। तो आप कैसे इस अकाउंट को खुलवा सकते हैं इसके बारे में अपन बात करेंगे। आपको सीधा सा पोस्ट ऑफिस या किसी भी बैंक में जाना है, वहाँ जाकर आपको जो है फॉर्म दिया जाएगा, फॉर्म को फिल करना है और जो है आपको जो है उसके साथ में आप कितना पैसा जमा करवाना चाहते हैं, 250 से लेके आप जो है 1.5 लाख तक कितना भी जो है पैसा एक बार जो है जब आप अकाउंट खुलवा रहे हैं तब आप जो है जमा करवा सकते हैं। उसके साथ में ही आपको जो है जो लड़की है उसका बर्थ जो सर्टिफिकेट है वो देना पड़ेगा। उसके साथ में आपको जो लड़की का आधार कार्ड या पैन कार्ड कोई भी जो KYC करता है वो आपको देना पड़ेगा। उसके साथ ही जो है जो अभिभावक है, गार्डियन है, उनका जो है आधार कार्ड होना ज़रूरी है, वो उनके साथ में आपको सबमिट करना पड़ेगा। और जो है मैंने बता दिया कि 250 रुपये से 1.5 लाख रुपए तक आप जो है पैसा जो है जमा करवा सकते हैं। उस बाद में जो है आपका अकाउंट जो है प्रोसेस हो जाएगा। प्रोसेस होने के बाद में आपको जो है बैंक की तरफ से एक समृद्धि सुकन्या की जो है पासबुक दी जाएगी, जिसमें आप जो है एंट्री करवा सकते हैं, इंटरेस्ट रेट कितना आ रहा, सारा जो है पासबुक का काम कर सकते हैं। जैसे आपका सेविंग अकाउंट है उसी तरह इसको आप हैंडल कर सकते हैं। अभी अपन जो बात करेंगे इसके जो बेनिफिट के बारे में बात करेंगे। एक तो क्या रहता है इसमें जो है अफोर्डेबल जो है अमाउंट है, मतलब 250 रुपये से लेके आप जो 1.5 लाख रुपए जो है साल का कभी भी जमा करवा सकते हैं। और अगर ये जो है 250 रुपये आपसे कभी भी मिस हो जाए साल में, आप भर नहीं पाए, तो आपको जो है साल का सिर्फ 50 रुपये और ज़्यादा देना पड़ेगा और जो है आपका अगले साल से आप वापस जो है ये 250 रुपये वाला जो है किस्त स्टार्ट करवा सकते हैं। लेकिन अगर आपने 50 रुपये नहीं दिए तो भी आपको टेंशन लेने की कोई भी ज़रूरत नहीं है, आपका जो ये अकाउंट है ये चालू रहेगा, बंद नहीं होगा। दूसरा जो है एजुकेशनल जो एक्सपेंसेस होते हैं, एजुकेशनल जो खर्चा होता है लड़की का, अगर 18 साल हो गई, आपको जो एजुकेशनल के पैसे चाहिए तो इसमें आप जो है कहीं से भी जहां आपका अकाउंट है वहां से आपका जो है पैसे निकाल सकते हैं। आपको बस एडमिशन का जो प्रूफ है, एडमिशन आपने कहाँ ले रहे वो थोड़ा जो डॉक्यूमेंट है वो बैंक में जाके जमा करवाना पड़ेगा। तीसरा आता है इंटरेस्ट रेट। इसमें जो है इंटरेस्ट रेट अभी जो चल रहा है 7.6 चल रहा है। जब ये जो है योजना स्टार्ट हुई थी 2015 में, तब जो इस इंटरेस्ट जो रेट था वो 9.1 था, अभी इसका 7.6 चल रहा है। और इसमें जो है गारंटी जो है रिटर्न मिलता है आपको, आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, इसमें जो है गारंटी रिटर्न मिलेगा। अब जो इसके बारे में अपन बात करेंगे कि इसमें जो है अपन को टैक्स बेनिफिट क्या क्या मिलता है। टैक्स में आपको इस योजना को आप जो है under section 80C के अंडर में आप जो है 1.5 लाख तक की सेविंग जो है दिखा सकते हैं। और इस योजना में जो आपको इंटरेस्ट मिलता है वो अंडर सेक्शन 10 ऑफ ITR के अंडर में जो है आप इसमें इंटरेस्ट शो कर सकते हैं। अब इसके जो है कंक्लूजन के बारे में बात करेंगे। ये जो योजना हर कोई ले सकता है जिनकी लड़की है, और आगे जाके जो है आपका टैक्स भी सेविंग हो सके, तो आपको जो है इस योजना का जो है लाभ उठाना चाहिए। इसमें जो है ज़्यादा एक्सपेंसेस नहीं है, 250 रुपये से 1.5 लाख तक आप जो है इसमें जमा करना है। बाकी जो इसमें इंटरेस्ट रेट जो है वो भी काफ़ी अच्छा दे रही है गवर्नमेंट। और इसमें जो है कोई भी जो है रिस्क नहीं है, आपको जो है गारंटी रिटर्न मिलेगा। और आप जो है मैक्सिमम 2 लड़के पे ये जो है खाता जो है खुलवा सकते हैं, एक लड़के का जो है एक ही खाता खुल सकता है। दोस्तों ये सारी जो जानकारी थी sukanya samriddhi yojana के बारे में थी। अगर आपको अकाउंट खुलवाना है तो आप जो है नज़दीकी जो है आपका बैंक है वहाँ जाकर आपको जो है अपना खाता आराम से स्टार्ट करवा सकते हैं। ये खाता जो इनएक्टिव नहीं होता है, कंटिन्यू चलता रहता है। इसका जो है 21 साल में मैच्योरिटी पे आपको जो है टैक्स फ्री जो है पूरा पैसा मिल जाएगा। दोस्तों वीडियो को यहीं एंड करते हैं। सब्सक्राइब कर लीजिए, चैनल को लाइक एंड शेयर ज़रूर करिए और जो है बेल आइकन पे जो है क्लिक करना नहीं भूले, ताकि जब भी हम वीडियो अपलोड करें तो आप पे कोई इंपॉर्टेंट वीडियो मिस ना कर पाए। Thank you.